नमस्कार दोस्तों, IAS PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं 67 BPSC UPDATE को लेकर कुछ बात करने वाला हूँ। एक लेटर जारी हुआ है BPSC आयोग द्वारा सभी जिलों के डीएम को, जहां जहां BPSC PT का एग्ज़ाम होने वाला है। तो इससे ये जान जाइए कि BPSC ने अपनी तैयारी शुरू कर दी एग्ज़ाम की। तो जो जो मेरे भाई बंधु अभी इस सोच में थे कि क्या पता फिर से एग्ज़ाम टल जाए, दो तीन बार टला है तो तीस अप्रैल से भी टल जाए एग्ज़ाम, तो ऐसा नहीं होने वाला है। इस बार आपका एग्ज़ाम 30 अप्रैल शनिवार को हो के रहेगा और आपको अब कमर कस लेनी है अगर से अभी तक आपने शुरुआत नहीं की थी पढ़ाई के लिए तो, क्योंकि आप देखिए तो रिवर्स काउंटडाउन शुरू हो चुका है। आपका 70 दिन था पहले, लेकिन अब 69, 68, 67 हर दिन आपका एक एक दिन कम होते जाएगा और जैसे जैसे दिन कम होगा आपके सेलेक्ट होने के चांसेस भी कम होते जाएंगे। तो थोड़ा सा इस लेटर पर नज़र डाल लेते हैं। जैसा आप ये देख सकते हैं कि विषय क्या है, सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के संचालन हेतु आवासन की व्यवस्था कराने के संबंध में। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि निर्देशानुसार उपयुक्त प्रसंग वर्णित पत्र का स्मरण करना चाहेंगे। सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा दिनांक तीस चार दो हज़ार बाईस शनिवार को आयोजित की जानी है। तो इस परीक्षा हेतु डीएम को खत लिखा गया है कि आप सेंटर को एलोकेट कीजिए और भी जो पुराने एग्ज़ाम है उनके लिए सेंटर को एलोकेट कीजिए और इस चीज़ को आप तेईस दो दो हज़ार बाईस यानी तेईस फरवरी तक स्पष्ट करिए। तो BPSC अपनी पूरी तैयारी में लग चुकी है, आप भी अपनी पूरी तैयारी में लग जाइए। और इस बार जो है 802 सीटें हैं, काफ़ी अच्छा मौका है क्योंकि चौंसठवीं के बाद ये सड़सठवीं जो है उसमें आपको इतनी ज़्यादा सीटें देखने को मिल रही हैं। तो इस बार अगर से मौका हाथ से चूक जाएगा तो अगली बार अभी अड़सठवीं का आप इंतज़ार मत करिए। रीज़न ये है कि BPSC इस टाइम पे ट्रैक पे है। अगर से आप पुराने और किसी आयोग को देख लीजिए, एक यूपीपीसीएस को आप देख लीजिए, वो पूरी तरह से UPSC को फॉलो करते हुए ट्रैक पे चल रहा है। उसके अलावा एक BPSC ही ऐसा एग्जाम है जो कि हर साल ले रहा है। ठीक है, ऐसा मान सकते हैं कि काफ़ी डिले हो रहा है। अब उसकी परिस्थिति चाहे कोरोना को ले लीजिए या फिर राज्य में कुछ कुछ इलेक्शन पड़ जाते हैं उनको ले लीजिए, लेकिन फिर भी दूसरे आयोग के कंपैरिजन में थोड़ा सा ये लाइन पे है। तो इसका फ़ायदा उठाइए। पेपर भी काफ़ी इजी आते हैं एज़ कंपेयर टू UPPSC। तो इस मौके का फ़ायदा उठाइए, इस मौके का आप लाभ उठाइए। मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि जितना हो सके, जितना ज़्यादा हो सके आप सभी की हेल्प करूँ। मैंने BPSC को लेके हर टॉपिक वाइज स्ट्रेटेजी वीडियो बनाया है, आप 67 BPSC प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और भी मैं जब तक एग्ज़ाम नहीं होता है तब तक आपके साथ हूँ, आपकी पूरी तरह से हेल्प करने के लिए तैयार हूँ और मैं हेल्प करूँगा भी। लेकिन मेरे हेल्प करने से सिर्फ आपका हेल्प नहीं होगा, आपको खुद अपना हेल्प करना पड़ेगा। आपको कोई भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और दोस्तों, इस बार आप पूरी मेहनत करके कोई ना कोई सीट निकाल लीजिए, क्योंकि इस बार कॉम्पिटिशन बहुत टफ होने वाला है। वैसे ही BPSC ने कई बार अपना एग्जाम पोस्टपोन कर दिया है, छः साढ़े छः लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है और मेन से ज़्यादा पीटी टफ हो जाता है। रीज़न ये हो जाता है कि बहुत से ऐसे बच्चे हैं, चाहे वो बिहार एसआई का दे रहे हो या फिर और भी कोई एग्जाम दे रहे हो, तो वो कम से कम पीटी का सिलेबस देखते हुए पीटी के एग्जाम में बैठते हैं और बहुत से बच्चे निकाल भी लेते हैं। साथ ही बिहार सरकार ने इस बार कुछ इनाम देने की घोषणा भी की है कि जो लोग पीटी क्लियर करेंगे उनको कुछ पचास हज़ार एक लाख रुपए इनाम मिलेगा। तो उसके लिए भी बहुत से बच्चे फाइट करेंगे, उसके लिए भी बहुत से बच्चे प्री में फाइट करेंगे। तो प्री निकालना सबसे ज़्यादा टफ होने वाला है, इसीलिए आप अपनी पूरी ताकत झोंक दीजिए कम से कम प्री निकालने के लिए। इन सत्तर दिनों में आप पूरी मेहनत करिए। मेंस को आप इस टाइम पे साइड लाइन कर सकते हैं, मेंस में आपको पूरा मौका मिल जाएगा। मेंस का पेपर उतना टफ नहीं होता जितना मार्केट में हवा बना रखा है। मेंस देखिए सिंपली लिखने का टेस्ट होता है और अगर आप प्री अच्छे से कर लेते हैं तो आपके पास वैसे भी बहुत नॉलेज हो जाता है मेंस के लिए। और खासकर मेंस में चार से पाँच महीना तो मिनिमम BPSC देता ही है। ठीक है, अगर सब मानते हैं कि चार महीना इस बार नहीं देगा तो कम से कम तीन महीना तो देगा ना। तीन महीने में भी आप मेंस आराम से प्रिपेयर कर लेंगे, उसमें भी आपको मैक्सिमम टाइम अपने ऑप्शनल को देना देना होगा, क्योंकि जीएस का पेपर इतना टफ नहीं आता। जीएस वन काफ़ी स्टैटिक और ईजी होता है, जीएस टू थोड़ा करंट रिलेटेड होता है, लेकिन उसकी बात हम बाद में करेंगे, उसको कैसे टैकल करना है। अभी सबसे बड़ा पहाड़ आपके सामने प्री है और प्री को कैसे भी करके निकालना है, तो उसके लिए पूरी मेहनत से जुड़ जाइए। अगर अभी तक आपने तैयारी नहीं शुरू की थी तो आज से अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि टुमारो नेवर्स कम, कल कभी नहीं आता है। किसी भी काम को करने का परफेक्ट टाइम अभी होता है, आज होता है। तो दोस्तों पूरी जान लगा दीजिए, पूरी मेहनत लगा दीजिए, हम आपके साथ हैं, मैं आपके साथ हूँ। Thank you and God bless you all.